नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ के साथ। जी हां दोस्तों, जैसा कि आपने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, बिना किसी तरीके की वीडियो को स्टार्ट करते जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें, बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC VYAPAM तथा अदर एग्जाम के लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को मैं बहुत ही महत्वपूर्ण विषयों पर आप सभी को अवगत कराना चाहूँगा। 4000 से अधिक पदों पर आप सभी के लिए जो भर्तियां निकली थी वो आपस की लड़ाई की वजह से ये भर्तियां रुकी हुई है। सबसे महत्वपूर्ण और सबसे पहली बात और सबसे बड़ी भर्ती है आपकी एसआई भर्ती। जी हाँ दोस्तों, एसआई भर्ती में भी जो है फुट पड़ने का बताया जा रहा है। कारण ये है कि देखिए, इन सभी की मांगें जायज़ है। मांग ये है कि जिनका वर्ष निकल गया है, चूँकि आप सभी जानते हैं कि जो एसआई भर्ती है वो 975 पदों पर होनी है और उसके लिए जो 2018 में जो है आवेदन मंगाए गए थे अक्टूबर नवंबर के आसपास, और वहाँ पे उस समय जब लगभग 655 पद थे। अब जो है वर्तमान में इस पद को बढ़ा दिया गया है, परंतु जो 2018 में फॉर्म भरे थे और आज 2022 हो गया, चूँकि उनकी एज 4 साल बढ़ गई है, तो कहीं ना कहीं उनके जो उनका जो फिजिकल होगा और कहीं ना कहीं इस भर्ती नियम में भी बदलाव कर दिया गया है। पहले इस भर्ती नियम में सिर्फ आपको दौड़ना था, लेकिन अब जो है दौड़ने के साथ साथ आपको ऊंची कूद, गोला फेंक, इस प्रकार से इवेंट आयोजित किए जा रहे हैं, जिससे कि भर्तियाँ जो है आ, बोलना चाहिए आ, जो जिनकी एज बढ़ गई है उनको एक खासा जो है वो नुकसान हो रहा है। किसी किसी की शादी हो चुकी है, किसी के मतलब बहुत सारी फिजिकल दिक्कतें आ रही है बहुत सारे लोगों को। तो इसके लिए क्या किया है, बहुत सारे लोगों ने एक आवेदन लगाया कि ये जो भर्ती है उसको फिर से जो है पुराने जो 1500 मीटर दौड़ वाला है उसमें जो है उस प्रकार से लिया जाए। तो इस प्रकार से अब जैसी की चीज़ें आगे बढ़ती है कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें उसको रोकने का प्रयास करती है। ये रही बात आपके 975 पद एसआई भर्ती से संबंधित। इसके अलावा जो हाल ही में आप सभी जानते हैं कि लाइनमैन भर्ती जो 3000 पद निकले थे उसके लिए जो आप सभी जानते हैं कि उसका जो फिजिकल होना था वो अभी फ़िलहाल नहीं हुआ है। कारण था बीच में अभी कोरोना आ गया था, 22 जनवरी को उनका होना था, लेकिन फिलहाल उस समय कोरोना ज़्यादा था तो कोरोना के कारण उसको स्थगित कर दिया गया, लेकिन उसके बाद जो है उसकी डेट डिसाइड नहीं हुई है। तो आप सभी के लिए ये एक बहुत ही अच्छी खबर है कि यहाँ से, चूँकि आप सभी जानते हैं कि लाइनमैन भर्ती वाले जो है हड़ताल में है, तो उसके दबाव के कारण जो है इसकी जो टाइम टेबल है वो जल्दी आएगी। रही बात ये रहे आपके जो लाइनमैन के 3000 पद, इसके अलावा जो फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ लगभग पद है, दो सौ इक्यानवे और 9 पद जो है खेल कोटे से थे, तो ये टोटल तीन सौ तीन सौ पद है। और ये जो 300 पद है इसका जो फिजिकल है, आपको मैं सभी को बताना चाहूँगा कि ये जो भर्ती है मई के लास्ट में जो है फॉरेस्ट गार्ड भर्ती, आप सभी उस चीज़ के लिए रेडी रहिए। फिलहाल ये भर्ती जो है बोलना चाहिए अभी जैसे ही नया सत्र लगेगा, मतलब नया जो वित्तीय वर्ष लगेगा एक अप्रैल से, उसके बाद इसको और गति मिलेगी। और आप सभी को बताना चाहूँगा कि ये मई लास्ट में जो फॉरेस्ट गार्ड वाले हैं उसकी जो भर्तियाँ हैं वो प्रारंभ हो जाएगी। तो ये एक बहुत ही अच्छी खबर है फॉरेस्ट गार्ड वालों के लिए। अब रही बात, ये हो गई आपके तीन सौ पद और 975 पद और उसके अलावा 3000 पद। इस प्रकार से आप देखेंगे टोटल 4000 पद तो ये हो गए। इसके अलावा एसीएफ भर्ती, संयुक्त वन सेवा भर्ती परीक्षा, जिसका विज्ञापन 2019 में निकला था, ये भी जो है आपसी लड़ाई का नतीजा है, जिसकी, जिसके कारण जो है वो भर्तियां नहीं हो पाई। और ये आपसी लड़ाई आप सभी को मालूम है, खुद जो है आपसी लड़ाई करते ही किसी कोई योग्यता को लेकर लड़ाई करता है, कोई सिलेबस को लेकर लड़ाई करता है, सभी की देखिए अपनी अपनी तरीके से मांग रहती है। और विभाग इस पर ऐसा नहीं, देखिए आप सभी जानते हैं कि खाद्य निरीक्षक की जब भर्ती का जब विज्ञापन निकला था तो उसमें भी कई लोग जो है वो खाद्य वाले जो है वो वहाँ गए थे और अपना आवेदन दिए थे राज्यपाल को, परंतु जैसे विभाग को सही लगता है तो वो उस चीज़ को आगे करता है। जैसे कि एसीएफ भर्ती में अभ्यर्थी गए कोर्ट में, फिर कोर्ट से आदेश आया और उसके बाद फिर उसको अधिसूचना के द्वारा जो राजपत्र में प्रकाशित किया उसकी योग्यता को लेके, उसके सिलेबस को लेके, तो इस प्रकार से सारी चीज़ें आपस में जो है ये लड़ाई का नतीजा है, जिसकी वजह से जो 177 पद अब वो उस समय पद और बढ़ गए थे, तो ये जो है आपसी लड़ाई का नतीजा है कि एसीएफ भर्ती भी फंसी हुई है। अब ये एसीएफ भर्ती की बात हो गई, इसके अलावा जो है, इसके अलावा आप सभी जानते हैं कि हाल ही में अभी जो 400 पद सब इंजीनियर के निकले हैं, वो भी जो भर्तियां हैं बोलना चाहिए फंसने का कगार पे है, फंसने के कगार पे खड़ी है। तो ये सारी आपस आपसी लड़ाई का नतीजा है कि इतनी सारी भर्तियां जो है वो रुकी हुई है। तो आप लोगों से अनुरोध है कि भर्तियों को फंसाने की अपेक्षा आप भर्तियों को आ, मतलब अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप एक सही प्रोटोकॉल के तहत आप अपना आपत्ति दर्ज कराएं और आपत्ति दर्ज कराने के बाद जो भी निर्णय होता है वो आप इसके सामने जो है आपके सामने जो प्रस्तुत होगा। फिलहाल अगर आप कोर्ट जाएंगे तो कहीं ना कहीं आप के साथ तो भर्तियां आपकी भी जो, आपको भी जो है रोज़गार नहीं मिल पाएगा और साथ ही साथ दूसरों को भी रोज़गार नहीं मिल पाएगा। तो सब इसमें घाटा सभी का है, फ़ायदा किसी का नहीं है। तो आप लोग जो है एक शांति तरीके से सारे आ, आगे जो वैकेंसी निकलने वाली है उन लोगों को भी मैं यही कहूँगा कि आप जो है एक शांतिपूर्ण तरीके से अपना काम करिएगा, क्योंकि भर्तियाँ अगर रुकती है तो कहीं ना कहीं वो बहुत लंबा खिंचा जाती है। तो ये सारी भर्तियां तो अभी रुकी हुई है और लगभग इतनी ही भर्तियां इस साल उससे ज़्यादा लगभग और आने वाली। जैसे कि उद्यानिकी विभाग से जो है खबर मिल रही है, साथ में टीचर भर्ती से संबंधित खबर मिल रही है, जो ग्रंथपाल भर्ती है उससे भी जो है संबंधित खबर मिल रही है। फिलहाल ये सारी जो अपडेट है मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल जो जैसे ग्रंथपाल की अपडेट है उस पर क्या अपडेट मिल रही है, उस पर जो बोलना चाहिए फाइल जो है क्या क्या है, पूरी जानकारी मैं आप सभी को दूंगा। फिलहाल आज जो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि कुछ जो बिजली विभाग में जो है आप सभी के स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे मुख्यमंत्री जी से मांग की गई है कि यहाँ पे जो है प्रतिनियुक्ति के आधार पर न लेके सीधी भर्ती किया जाए बिजली विभाग में। तो ये जो है मुख्यमंत्री जी से मांग की गई है बिजली विभाग की जो पर्टिकुलर एक रिक्रूटमेंट होता है, अन्य विभागों में भी जो अन्य जो प्रदेशों में भी है वो होता है। यहाँ पे बताया गया है कि अन्य प्रदेशों में भी जो है स्थानीय निवासियों को तवज्जो दी जाती है, तो यहाँ पे भी छत्तीसगढ़ के निवासियों को, स्थानीय निवासियों में बहुत ज़्यादा प्रतिभा है, तो उसके कारण जो है यहाँ के निवासियों को मौका दिया जाए। और इसकी जो भर्ती है, सीधी भर्ती का तात्पर्य ये है कि आप लोगों की परीक्षा ली जाए, जैसा कि VYAPAM के द्वारा लिया जाता है या डिपार्टमेंटल लिया जाता है, तो सीधी भर्ती का तात्पर्य वही है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। जो भी इस भर्ती में लापरवाही है, लापरवाही हुआ है, वो जो है उसके लिए जिम्मेदार होगा। और उसकी मतलब कहना चाहिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि और भी अन्य भर्तियां जो है निकली है या निकलने वाली है, तो जो भी भर्तियां आप सभी जानते हैं कि मुख्यमंत्री जी जैसे ही विधानसभा का बजट सत्र कंप्लीट होगा, जो बजट सत्र है उसके बाद जो है वो अलग-अलग विधानसभा क्षेत्र में जाएंगे, तो कहीं ना कहीं उन सभी को मद्देनज़र रखते हुए ज़रा सा भी लापरवाही अगर होगी किसी भी विभाग से, तो उस विभाग का मुख्यमंत्री जी बिल्कुल भी नहीं चाहते कि, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो उटपुटांग नियम बने हैं फिलहाल अभी जो डाटा एंट्री ऑपरेटर और सहायक ग्रेड तीन में, जो कि अचानक से निकाल दिया गया, नियम अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं, नियम बहुत ही अच्छा है, परंतु इसको अचानक से नहीं निकालना था, इसमें कुछ ना कुछ जो नए अभ्यर्थी हैं उनको समय देना था, कहीं ना कहीं उनके साथ एक थोड़ा सा अन्याय है। तो फिलहाल उन सभी के मद्देनज़र रखते हुए इन सारी चीज़ों को शासन प्रशासन को समझना चाहिए और जल्द से जल्द सारी भर्तियों को कराना चाहिए। ये एक पूरा अपडेट देना था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे और मस्त रहे।